हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका कार्डियो किचन में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाएँगे मटर पनीर। इसको हम बिल्कुल उसी टेक्सचर और टेस्ट में बनाएँगे जैसा कि आपने अक्सर शादियों में खाया होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकन को दबाएँ। और अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें। तो अब चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए चलते हैं किचन की तरफ़ और मटर पनीर बनाना शुरू करते हैं। मटर पनीर बनाने के लिए कढ़ाई को मैंने गैस पे रख दिया है। अब इसमें मैं डालूँगी half table spoon oil. Oil अभी हमें ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हमें पनीर को शैलो फ्राई करना है। तेल को हम गर्म होने देते हैं। अब इस तरह से पूरी कढ़ाई में इसको मैं एक बार फैला लेती हूँ। इससे पनीर अच्छे से फ्राई होएगी। अब इसमें मैं डालूँगी पनीर। ये मैंने लगभग 200 ग्राम पनीर लिया है और पनीर को कट कर लिया है। अब इसको इस तरह से हम डालेंगे और शैलो फ्राई होने देंगे। गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम रखेंगे और इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा इसको हिलाएँगे। इसको हमें धीरे धीरे हिलाना है, नहीं तो इसके टूटने का डर रहता है। इस तरह से मैं धीरे धीरे इसको टर्न करूँगी ताकि सभी तरफ़ से ये अच्छे से फ्राई हो जाए। ये देखिए थोड़ी थोड़ी फ्राई होने लग गई है। अब इसको टर्न करके दूसरी साइड से भी थोड़ा सा हम फ्राई करेंगे। ये देखिए अच्छे से फ्राई हो गई है। अब इसको मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। अब इसी गरम कढ़ाई में मैं डालूँगी दो टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को हम गरम होने देते हैं। ऑयल गरम हो गया है। अब इसमें मैं डालूँगी जीरा हाफ़ टी स्पून। इसी के साथ इसमें डालूँगी लौंग। ये मैंने चार लौंग ली है और साथ में डालूँगी दो साबुत लाल खड़ी मिर्ची। इन सभी को हम थोड़ा सा भुनने देते हैं। अब इसमें मैं डालूँगी टमाटर प्याज का पेस्ट। ये मैंने तीन टमाटर और तीन प्याज को अच्छे से मिक्सी में चलाकर पेस्ट बना लिया है। ऑयल के साथ प्याज टमाटर को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी लहसुन अदरक का पेस्ट। ये मैंने वन टीस्पून पेस्ट लिया है।
इसको भी हम टमाटर प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, सभी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसको एक दो मिनट के लिए हम पकने देते हैं। गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो ही रखेंगे। ये देखिए, अच्छे से मिक्स हो गए हैं और बहुत ही अच्छे से पकने भी लग गए हैं। अब इसमें मैं डालूँगी नमक हाफ़ टी स्पून हल्दी मैं डालूँगी हाफ़ टी स्पून और इसी के साथ इसमें ऐड करूँगी धनिया पाउडर दो टीस्पून। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गए हैं। गैस की फ्लेम को लो करके इसको एक दो मिनट के लिए हम पकने देंगे। इसको हम बीच बीच में इस तरह से चलाते रहेंगे और अच्छे से पकाएँगे। ये देखिए, मसाला थोड़ा थोड़ा पकने लग गया है। तो अब इसमें मैं डालूँगी कश्मीरी लाल मिर्च। ये मैंने वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च ली है। कश्मीरी लाल मिर्च डालने से इसमें बहुत ही अच्छा कलर आता है। ग्रेवी में जो रेडिश कलर आता है, वह कश्मीरी लाल मिर्च डालने से ही आता है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी वन फोर्थ कप मावा। ये मैंने घर का बना मावा लिया है और इसकी रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। मावा डालने से ग्रेवी का टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है। मावा डालकर मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको हम एक दो मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे। मावा और मसाले को पकते हुए लगभग एक दो मिनट हो गए हैं। अब इसी के साथ इसमें मैं ऐड करूँगी मटर। ये मैंने एक कप मटर लिए हैं और ये फ्रोज़न मटर हैं। अगर आपके पास फ्रेश मटर अवेलेबल हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। मटर को डालने से पहले लगभग एक मिनट के लिए मैंने गर्म पानी में बॉईल कर लिया है। इससे इसको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें मैं डालूँगी लगभग वन फोर्थ कप जितना पानी। पानी डालकर इसको अच्छे से हम मिला लेते हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसको मैं लगभग एक मिनट के लिए ढक के रखूँगी जिससे मटर थोड़े से पक जाएँ। लगभग एक मिनट हो गया है, हम इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए इसमें कितना अच्छा कलर आया है। ये कश्मीरी लाल मिर्च डालने की वजह से ही आता है। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए इसकी कितनी अच्छी ग्रेवी बनी है। अब इसमें मैं डालूँगी लगभग वन फोर्थ कप जितना पानी और जितनी हमें गाढ़ी चाहिए उस हिसाब से ही हमें पानी डालना है। अगर आप इसको पतली रखना चाहते हैं तो इसमें पानी और डाल सकते हैं और अगर इस तरह की गाढ़ी चाहते हैं तो पानी इतना ही रहने दें। अब हम सब्ज़ी को बॉईल होने देंगे। ये देखिए इसमें कितना अच्छा बॉईल आ गया है। अब इसमें मैं डालूँगी पनीर जो अभी हमने शैलो फ्राई किए थे।
पनीर डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसको हम धीरे धीरे ही मिक्स करेंगे, नहीं तो पनीर टूटने का डर रहता है। गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो ही रखेंगे। ये देखिए, पनीर डालकर सब्ज़ी अच्छे से मिक्स हो गई है। अब मैं गैस की फ्लेम को लो कर कर इसको लगभग एक मिनट के लिए फिर से पकने दूँगी। पनीर डालकर सब्ज़ी को पकते हुए लगभग दो मिनट हो गए हैं, हम इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए, इसमें कितना अच्छा कलर आया है। इसको एक बार हम मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। ये देखिए, कितनी अच्छी थिक ग्रेवी इसकी बनी है और इसका टेक्सचर भी आपको दिख रहा होगा। अब मैं गैस की फ्लेम को बंद कर दूँगी और इसको बॉल में निकाल लूँगी। ये देखिए, सब्ज़ी को मैंने बॉल में निकाल लिया है। इसमें बिल्कुल शादी जैसा कलर और टेक्सचर आया है। ये देखिए, कितनी अच्छी ये दिख रही है और खाने में भी ये बहुत टेस्टी है। इसी के साथ मटर पनीर की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। होपफुली आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में अपने व्यू ज़रूर शेयर करें। तो चलिए अब मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.